नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों दुबई ओपन टूर्नामेंट जो है दो राउंड खेले जा चुके हैं। वैसे इसको दुबई ओपन की जगह इंडियन ओपन भी कह देते तो इसमें कोई बुराई नहीं होती, क्योंकि इतने इंडियन इस टूर्नामेंट में खेल रहे हैं और इसी के कारण है कि शुरुआती राउंड्स में इंडियन प्लेयर इंडियन से ही टकरा रहे हैं। तो अर्जुन एरिगासी की बात करते हैं। अर्जुन एरिगासी ने जो है लगातार दो match जीते हैं। हालांकि पहले match में वॉक ओवर मिला था, तो टेक्निकली पहला match जीता है उन्होंने, और ये match उन्होंने जीता है भारत के इंटरनेशनल मास्टर गोवा के रहने वाले हैं नितीश बेरुलकर के खिलाफ। Nitish बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है और इस match पे उन्होंने टैलेंट दिखा दिया था भाई अपना पूरा, और अर्जुन एक समय तो बच गए। Praggnanandhaa भी जीत गए दो से दो match. इसका असर क्या पड़ा? इसका असर ये पड़ा है दोस्तों कि अब अर्जुन जो है वो भारत के नए India नंबर टू हैं। जी हाँ, गुकेश को पीछे छोड़ते हुए करीब एक या एक अंक के फासले से, करीब करीब एक अंक के फासले से कह सकते हैं कि अर्जुन जो है वो आगे निकल गए हैं। उनकी लाइव रेटिंग हो गई है two seven two six point three और गुकेश की थी two seven two five point seven। और यहाँ पर Praggnanandhaa ने भी रेटिंग में और सुधार कर लिया है, टू सिक्स सेवन एट पहुँच गए। मतलब कि इस टूर्नामेंट के होते होते मुझे लग रहा है कि ये भी सत्ताईस सौ के काफ़ी करीब जा सकते हैं। खैर अब match पे आते हैं सीधे, जो कि अर्जुन ने खेला और Nitish ने खेला, कमाल का खेला। शुरुआत करते हैं, ई फोर से शुरुआत हुई। अर्जुन वाइट पीसेस से खेल रहे थे, सफ़ेद मोहरों से। ई सिक्स फ्रेंच खेला यहाँ पर Nitish ने, डी फोर डी फाइव, और यहाँ पर जैसे कि हम जानते हैं सबसे पॉपुलर लाइन है knight C three, bishop B four, ये सबसे ज़्यादा मेन लाइन कही जाती है आज के डेट पर, मेन लाइन यही बन गई है। एंड now E five किया यहाँ पर अर्जुन ने, यहाँ पर सी फाइव करके इमीडिएटली सेंटर से स्ट्राइक किया जाता है। ये सब लाइन है बिल्कुल, आप देख सकते हो। ए थ्री करके बिशप को चैलेंज किया जाता है, बिशप आपके सी थ्री का पॉन मारता है, बी सी थ्री, और ब्लैक अपना नाइट ई सेवन निकाल के ये कहता है कि भैया देखो मैं कैसल के लिए तैयार हूँ, ठीक है। लेकिन इसमें हल्का सा एक प्रॉब्लम ये होता है कि ये जो जी सेवन का स्क्वायर है इसको गार्ड कौन करेगा। तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो लाइन है जो आक्रामक लाइन में गिनी जाती है, जैसे क्वीन जी फोर, यहाँ पे आप जी सेवन पे जाके अटैक करते हैं या फिर नाइट एफ थ्री से निकलते हैं, ये दो सबसे मेन लाइन है। लेकिन यहाँ पर अर्जुन चूज करते हैं एच फोर, जो कि थोड़ा और डिफरेंट लेकिन अग्रेसिव लाइन है। ओके, अब होता यह है कि जब भी नेक्स्ट मूव में अपोनेंट क्वीन सी सेवन आता है, जो नेचुरल मूव है ब्लैक का, और ब्लैक का टारगेट बड़ा सिंपल है, मार मार के यहाँ पे क्वीन सी थ्री से चेक देके भाई आपका रुक मारना है। अब सी थ्री को डिफेंड करने के अलग अलग तरीके होते हैं, लेकिन यहाँ पर अर्जुन इस्तेमाल करते हैं रुक एच थ्री। रुक एच थ्री से एक बात क्लियर हो गई कि राजा भैया कैसल नहीं करने वाला है, लेकिन ये रुक यहाँ भी बचाएगा और फ्यूचर में अटैक में भी काम आएगा। तो ये एक इस तरह से क्लियर हो गया कि अर्जुन ने डिक्लेयर कर दिया कि राजा जो है वो सेंटर पर रहने वाला है। इधर का पॉन स्ट्रक्चर साफ तौर पर कह रहा है ये जो भी है कि भाई यहाँ लॉन्ग कैसल नहीं होने वाला है। तो अब ब्लैक को जो है उसकी तस्वीर जो है क्लियर है। यहाँ पर बिशप डी सेवन खेला Nitish ने, जो कि थोड़ा कम खेला जाता है।
ए फोर करते हैं यहाँ पर अर्जुन, ताकि बी फाइव जो है वो ना आने पाए अपोनेंट का। सो नाइट सी बी सिक्स आता है अपोनेंट, डेवलपमेंट कंटिन्यू करते हैं और यहाँ पर अर्जुन खेलते हैं बिशप ए थ्री, पॉन पर अटैक। सो अपोनेंट जो है यहाँ पर सॉल्व करते हैं Nitish, C into D four, C into D four. और ये पोजीशन पे जो लाइन खेली गई इससे पहले मैच वो है नाइट एफ फाइव, और नाइट एफ फाइव जो है सी थ्री करके मैच खेला गया है, एक ही मैच हुआ है हिस्ट्री में और वो ड्रॉ रहा है। नीतीश ने यहाँ पर एफ सिक्स किया और ये इंटरेस्टिंग मूव है एफ सिक्स एक तरह से। अब इसमें दो चीज़ें हो सकती हैं, एक तो ये कि जब ये ऐसा लग रहा है कि ब्लैक का किंग वीक है, लेकिन ब्लैक का किंग तो कैसल करने के लिए तैयार है, इमीडिएटली कोई चेक तो आ नहीं रही यहाँ पर, तो अल्टीमेटली वो इस एफ फाइल का इस्तेमाल अर्जुन के खिलाफ कर। अब अर्जुन यहाँ पर एक थोड़ा सा गंभीर निर्णय लेते हैं और वो लेना भी पड़ा। पहली बात तो ये देखो कि आपके जो सेंटर होता है ना फ्रेंच में, यही वो सेंटर है जिसने इस राजा को सुरक्षित रखा हुआ है। अगर ये ओपन होता तो राजा सेंटर में जो है मुश्किल में पड़ जाता, तो सेंटर बंद रहना बहुत जरूरी है। अब उस सेंटर पर आंच आ गई है क्योंकि ई फाइव का पॉन मर रहा है, तो यहाँ पर एक प्रकार से मजबूरी भी थी आप कहें और डेयरिंग मूव भी है एफ फोर खेलना। ओके, यहाँ पर कासल किया ब्लैक ने, नाउ सी थ्री, और अब वो यहाँ पे मारते हैं F into E five, F into E five. इस मैच में एक चीज़ बड़ी अच्छी लगी कि नीतीश जो है वो अपने आइडियाज़ को लेकर बिल्कुल क्लियर थे, उनको कोई कन्फ्यूजन नहीं था। सामने अर्जुन जरूर थे लेकिन नीतीश जो है वो भी अपनी पूरी ताकत के साथ खेल रहे थे। अब नीतीश ने खेला रुक एफ फोर आइडिया, रुक पीछे से डबल हो रहा है। अच्छा, देखने में तो ये पोजीशन, अगर ये स्ट्रक्चर ना होता तब तो राजा की धज्जियाँ उड़ गई होती, राजा का बाजा बच गया होता, लेकिन इस स्ट्रक्चर की वजह से एकदम से बहुत अटैक नहीं आ रहा है। और थोड़ी आप देखो तो पोजीशन गड़बड़ सी लगती है कि भाई ये भी यही है, ये भी यही है, ये भी यही है। तो सबसे पहले अर्जुन ने नाइट एफ थ्री खेला, नीतीश ने खेला रुक एफ एट, और इस पर्टिकुलर पोजीशन में नीतीश ने वाकई बहुत अच्छी चाल खेली और उन्होंने सेक्रीफाइस मारा, knight into sorry king F two खेला पहले वाइट ने, अर्जुन ने, ये कि जो कि ये भी बड़ी अजीब चाल आप देखो कि किंग किंग जो है वो यहाँ से निकल करके भाग रहा है, तो आ, ये भी अपने आप में जो है एक बड़ी बात है कि किंग यहाँ से निकल के भागने की कोशिश कर रहा है, यहाँ से यहाँ सेफ होने की कोशिश कर रहा है। लेकिन यहाँ पर पहले नीतीश, इन्होंने नीतीश ने पहले क्या खेला, बिशप ई एट खेला, और मतलब जो एक ही ऊँट था, एक ही पीस था जो काम नहीं कर रहा था, उसको काम पे लगाया, और अब वो आ रहा है एच फाइव पे, और अगर ये एच फाइव पे आ गया तो वाइट के लिए बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो अर्जुन ने खेला एच फाइव, खुद खेल दिया आगे ताकि वहाँ पे जगह ना आए। और अब यहाँ पर नीतीश ने गेम की अपनी सबसे बेहतरीन चालों में से एक चाल खेली, नाइट इंटू ई फाइव। वो जो स्ट्रक्चर बचा रहा है उसको ब्लास्ट कर दिया, और ये बिल्कुल चेस के जो आप बोले ना कि सिद्धांत होते हैं बेसिक, उसको फॉलो कर रहे हैं यहाँ पर नीतीश। और इस गेम को देखने के बाद मेरे को एक चीज़ और भी लग रही है, नीतीश भी लंबा जाने वाले हैं, ये भारत का बहुत जल्दी अगला ग्रैंड मास्टर बन सकता है अगर ऐसा खेलते रहे तो। डी इंटू ई फाइव, अब क्वीन बी सिक्स, मतलब वो छेद हो गया भाई, ढक्कन खुल गया सेक्रीफाइस के बाद। अब राजा मुश्किल में। अब यहाँ पे दिक्कत मैं आपको सिर्फ दिखाता हूँ कि आप सोचो यार किंग जी थ्री तो लग रहा है ठीक है, लेकिन किंग जी थ्री के बाद क्या क्या हो सकता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। Rook into F three sacrifice आएगा, G into F three, queen G one की एंट्री हो जाएगी, bishop G two, knight F five की एंट्री हो जाएगी, <laughs> king F four, queen E three, king G four, so queen F two. अभी जी टू मर रहा है, अगर आप बचाते हो so bishop into H five, रुक से मारेंगे तो क्वीन जी थ्री से मात दिख रही होगी, तो किंग से मारा, so now knight G three, queen मर गया। देखो तो इतने इतने ज़्यादा थ्रेट आ रहे थे, इतने ज़्यादा कॉम्बिनेशन आ रहे थे कि अर्जुन को वापस जाना पड़ा किंग ई वन, जो कि एक्चुअली में यही सही चाल है पोजीशन में कंटिन्यू करने के लिए। और बस अब हो गया, बस यहाँ तक ही जो है नीतीश परफेक्ट खेले। और इसके बाद नीतीश को चुपचाप जो है यहाँ पर क्वीन ई थ्री चेक खेलना चाहिए था, bishop E two, queen C three, knight D two, यहाँ पर पीस दिया हुआ है आपने, और क्वीन डी फोर के बाद ये पोजीशन जो है एक्चुअली में इक्वल के आसपास है, रिपीटिशन होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। नाइट एफ थ्री आप वापस डालोगे तो क्वीन सी थ्री वापस चेक आएगा। लेकिन यहाँ पर नीतीश जो है वो अपना जो कंट्रोल थे वो खो बैठे, और उन्होंने यहाँ पर जैसे ना जब आप मटेरियल देते हो ना तो कभी कभी आपके दिमाग में ना डर होता है कि यार ये रिकवर नहीं हुआ तो क्या हो गया, तो फिर अपोनेंट सोचता है ना चलो कम से कम दो तीन पॉन तो मार के रखते हैं ताकि कोई दिक्कत नहीं। और ये जो एटीट्यूड चेंज होता है ना, एक मोमेंट जब आपने बोला मार देते हैं मोहरा जीतने का है अपने को, और एक मोमेंट आपको लगा कि यार कुछ तो रिकवर कर लें, ये जो कुछ तो रिकवर कर लेना यही मुश्किल पैदा कर देता है इस तरह के मुकाबलों में। उन्होंने मार दिया यहाँ पर बिशप इंटू ए फोर, और अब इसके बाद अर्जुन को मौका मिल गया ई थ्री स्क्वायर को कंट्रोल करने का। अर्जुन ने फटाक से जो है क्वीन डी टू खेला और इसके साथ एक और थ्रेट क्रिएट हो गई है, bishop into E seven discovered, और ये यहाँ पर ये ऊँट मर रहा है। सो, उन्होंने रुक ई फोर चेक दिया, बिशप ई टू, और यहाँ पे उन्होंने दूसरा रुक एफ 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 फोर लेकर के आया, और वो शायद बिल्कुल ही यहाँ पर आप देख सकते हो कि मिस कर गए। यहाँ पर बिशप इंटू ई सेवन आया, रुक इंटू ई टू, ये उन्होंने सोचा होगा क्वीन इंटू ई टू और रुक ई फोर पर ये जो वेरिएशन है ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया क्योंकि इसमें मोहरे ज़्यादा जा रहे हैं, और जिस तरह से एंडगेम आने वाला है वो वाइट को फेवर करने वाला है। ये शायद नीतीश यहाँ पर कैलकुलेट करने में चूक गए। नाइट डी फोर यहाँ पर आ, खेला सबसे पहले आ, अर्जुन ने, बोले मेरा आप वजीर मार लीजिए, लेकिन आपके वजीर को मैं एंट्री नहीं दूंगा यहाँ से। So rook into E two, knight into E two, और सी थ्री का पॉइंट प्रोटेक्ट करते हुए सबको सपोर्ट में रखते हुए अब यहाँ पर नीतीश का टेस्ट था कि क्या वो वजीर और ऊँट से इस गेम को बचा पाएंगे। डेफिनेटली बहुत मुश्किल था क्योंकि सामने वाले के पास आपके वजीर के बदले में उसके पास दो हाथी और एक माइनर पीस आप कोई भी गिन लो वो है। So bishop C two, now H six, king को वीक करने का सिलसिला यहाँ पर शुरू कर दिया अर्जुन ने, और उनको पता था कि प्रॉब्लम है, अगर जी सिक्स जैसा कुछ भी खेलेंगे तो फ्यूचर के लिए बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। ये बिशप यहाँ से यहाँ जाके बैठ सकता है, पहले तो रुक एफ थ्री से कट ऑफ कर देंगे।
मेटिंग नेट्स लग जाएंगे, तो उन्होंने मारना पड़ा G into H six. Now rook F three, king को कट ऑफ किया, बिशप ई फोर आता है, so rook F eight check, king G seven, now knight D four. अब प्रॉब्लम ई सिक्स के पॉन को लेकर के भी था कि आपका वजीर हिला और वहाँ पे दिक्कत है, तो उन्होंने पहले सपोर्ट लगाने की कोशिश की, bishop F five, so now bishop B four, queen का रास्ता बंद किया, किंग जी सिक्स, यहाँ पर अर्जुन ने खेला किंग डी टू। अब अब बिल्कुल क्लियर प्लान है कि इस रुक को गेम में लाना है और उसके बाद शह और मात का खेल जो है वो शुरू हो जाएगा, कहीं से भी आ सकता था और इवन जी फोर जैसे मूव्स भी ज़रूरत पड़ने पर आएंगे। बट तो यहाँ पर उनको भटकाने के लिए Nitish ने ए फाइव खेला, बट एक और पॉन कवर कर लिया यहाँ पर, रुक ए फाइव, क्वीन सी सेवन गए। सो नाउ यहाँ पर फाइनली Nitish ने अर्जुन ने कैलकुलेट किया और यहाँ पर knight into F five, E into F five, rook D five Arjun खेले, queen C four, so check, king G five, E six pawn push किया। सो नाउ इन्होंने खेला queen A two check, king E three, queen A seven check, but now rook D four यहाँ पर कंटिन्यू किया, queen A one, now bishop E seven check, और इसके बाद रिज़ाइन कर दिया uh, क्योंकि कहीं भी जाएंगे मात हो जाएगी। जैसे कि किंग जी सिक्स जाएंगे Nitish तो ये check, king H five, rook H four से चेकमेट, और अगर किंग जी सिक्स ना जाके king ji king H five जाते हैं तो check, rook H four, king G six और रुक जी एट से चेकमेट हो जाती। तो एक बेहतरीन गेम था, हम कहेंगे कि ओपनिंग में Nitish ने अर्जुन को एक्चुअली में काफ़ी हद तक सरप्राइज़ कर दिया था, पोजीशन काफ़ी मुश्किल में आ गई थी और ख़ासतौर पे जिस तरह से रुक लेकर के आए, फिर नाइट सेक्रीफाइस किया, उस बिशप भी जो इम्प्रूव किया, बस ये गलती हो गई। अगर ये गलती नहीं करते और क्वीन को कंटिन्यू अंदर लाते तो अर्जुन को फोर्स होना पड़ता ड्रॉ खेलने के लिए। तो एक Nitish का बेहतरीन टैलेंट का प्रदर्शन, अर्जुन ने भी ये भी दिखाया कि कितने कूल हैं, किसी भी पोजीशन पे वो उनको बस बेस्ट से बेस्ट निकाल करके बाहर आना होता है, और यही सबसे बड़ा डिफरेंस है। ये जो कूलनेस है ना, यही अर्जुन की सबसे बड़ी ताकत है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India, ChessBase India के लिए मैं niklesh Jain. जय हिंद दोस्तों।